जम्मू कश्मीर में बिरोजगारी दर को कम करने के लिए कई सतों पर कोशिशे की जाती रही है सरकार जहां पुरुशों के रोजगार के लिए अफसर प्रदान कराती रही है बही महिलाओं के कल्यान पर भी हमेश्य ध्यान देती रही है जिसके लिए कई तरह के स्कीमे भी चलाती रही है यही वज़ा है कि केंदर सरकार ने रजौरी के दूर दराज इलाकों में रह रही महिलाओं के लिए एक ट्रेनिंग सेंटर शुरू किया है इस ट्रेनिंग सेंटर में इन्हें सिलाई, कढ़ाई और दूसरे हुनर सिखाने के लिए जरूरी ट्रेनिंग दी जा रही है ताकि वो भविश्य में अपने पैरों पर खड़ी हो सके रजोरी की सैखड़ो लड़कियां अपनी भविश्य को सवारने के लिए इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में खासी दिलजस्पी ले रही है यहां ये लड़कियां फैशन डिजाइनिंग, कश्मीरी इंब्रोईडरी और दूसरे कामों को भी सीख रही है सरकार की इस पहल से लड़कियां काफी खुश हैं और पूरे जोश के साथ सेंटर में पहुच रही है यहां बार्डर एरिया यहां पहले कोई सेंटर नहीं था, यह सेंटर पहली बार आया हुआ है तो हमारे टीचर भी बहुत अच्छे हैं, यह अतने दूर से आकर हम इस खाते हैं और यहां सेंटर में सब कुछ गुवर्मिन्ट की तरफ से हमें मिलता है यह दागे वगयरा सब कुछ मिलता है और हम जनमाजे कालीने और सब कुछ यहां बुजा मैट सब कुछ हम बना रहे हैं तो हम बहुत इसके पहले यहां सेंटर नहीं था, हम बहुत बेरोजगार लड़कें यहां बैठी हुई थी यहां के कारिगरों द्वारा बनाए गई खुबसूरत और सुन्दर चीजे लोगों को अपनी तरफ खीच लेती हैं यहां के लागों कारिगरों के लिए हस्त शिल्प उत्पादन रोजगार का एक बड़ा जरिया है इलाके की महिलाएं सरकार की तरफ से उठाए गए इस कदम का दिल से स्वागत कर रही है यही बज़ा है कि इस ट्रेनिंग सेंटर में ट्रेनिंग लेने वाली महिलाओं की तादाद हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही है जैसे जैसे इलाके की महिलाओं को इस ट्रेनिंग सेंटर के बारे में पता चल रहा है वो अपना दाखिला यहां करवा रही है इस सेंटर को खास तोर पर उन महिलाओं के लिए खोला गया है जिनके घर की आर्थिक हाला ठीक नहीं है